देखो, अभी Kasturirangan Committee की जो रिपोर्ट है जो पहले ही आ चुकी थी, Western घाट को लेकर ये रिपोर्ट है, ठीक है, वो अभी न्यूज़ में है क्योंकि कर्नाटका के जो सीएम है बसवराज बोम्मई, ठीक है, इन्होंने सेंटर से कहा है कि हम इस चीज़ को अपोज़ करते हैं, हम Kasturirangan Committee की रिपोर्ट में जो रिकमेंडेशंस है Western घाट को लेकर उसको इम्प्लीमेंट नहीं होने देंगे, ठीक है। एक मीटिंग चल रही थी, वर्चुअल मीटिंग, जिसको कि चेयर कर रहे थे हमारे union minister for environment Bhupender Yadav ji, ठीक है। तो उस समय पे बोम्मई, बोम्मई जी ने ये कहा है कि Western घाट को इकोलॉजिकली सेंसिटिव जोन घोषित करना वहाँ के जो लोग रहते हैं, Western घाट में जो लोग रहते हैं, उनकी लाइवलीहुड के लिए एक खतरा बन सकता है, ठीक है। लेकिन एक्सपर्ट्स ने ये बोला है इस मीटिंग के बाद कि, कि कर्नाटका इस चीज़ को अपोज कर रहा है, Kasturirangan Committee की रिपोर्ट में जो recommendation है उसको इम्प्लीमेंट अगर नहीं किया गया तो ये Western घाट का जो एरिया है उसके लिए डिजास्टर्स, डिजास्ट्रस साबित हो सकता है, क्योंकि वो जगह जो है वो इकोलॉजिकली बहुत ही फ्रेजाइल है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं Kasturirangan Committee की रिपोर्ट में है क्या। देखो, इस रिपोर्ट में Kasturirangan Committee ने ये बोला था कि 37% जो टोटल एरिया है Western घाट का, Western घाट बहुत ही बड़ा एक हिस्सा है हमारे Western पोर्शन में, ठीक है, केरला, कर्नाटका, ये सारे स्टेट्स को कवर करता है। यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा घने जंगल है और यहाँ पर ऐसे ऐसे प्लांट्स और एनिमल्स के स्पीशी पाए जाते हैं जो कि पूरे इंडिया में और कहीं नहीं पाए जाते, ठीक है, बहुत ही घना जंगल है। तो इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि Western घाट का जो पूरा एरिया है उसका 37% जो कि 60,000 स्क्वायर किलोमीटर करीब होगा, उसको इकोलॉजिकली सेंसिटिव एरिया घोषित कर देना चाहिए। उसके बाद इस एरिया में ब्लैंकेट बैन होना चाहिए माइनिंग पर, ठीक है, माइनिंग होती है ना, उस पर बैन होना चाहिए, क्वेरिंग पर बैन होना चाहिए, और जो रेड कैटेगरी इंडस्ट्रीज़ है और थर्मल पावर प्रोजेक्ट्स हैं, इनका सेटअप वहाँ पर नहीं होने देना चाहिए, ठीक है। इनका जो इंडस्ट्रीज़, अगर रेड कैटेगरी इंडस्ट्रीज़ जो होती है उनको वहाँ पर सेटअप होने नहीं देना है, और थर्मल पावर के जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं उनको भी वहाँ पर बैन करना है। इसमें यह भी कहा गया है कि इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स अगर हैं उस एरिया में, अगर इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स आपको इम्प्लीमेंट करने हैं तो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ पर क्या इसका असर पड़ेगा, इसको देखकर ही परमिशन दिया जाए। कर्नाटका के स्टेट गवर्नमेंट का ये कहना है कि अगर हम Kasturirangan Committee की रिपोर्ट को इम्प्लीमेंट करें, उस हिसाब से चलें, तो कई सारे ऐसे डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हैं उस रीजन में, Western घाट रीजन में, कर्नाटका में, जो कि हमको बंद करने पड़ेंगे, ठीक है, उनको रोकना पड़ेगा और उससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा डेवलपमेंटल प्रोसेसेस को लेकर, ठीक है। Kasturirangan Committee की रिपोर्ट में सैटेलाइट इमेजेस का यूज़ किया गया है, ग्राउंड रियलिटी डिफरेंट है, ये सब भी बोला गया है।
मतलब सीधा सीधा सीएम का कहना है कि इस इस रिपोर्ट को इम्प्लीमेंट ना किया जाए, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट चाहती है कि ये रिपोर्ट इम्प्लीमेंट हो, क्योंकि इसमें कई सारी ऐसी बातें लिखी गई हैं जो कि Western घाट वाले एरिया के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि वहाँ का एक्सप्लॉयटेशन ना हो। Western घाट का जो रीजन है अगर आप देखोगे तो इंडिया के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हॉटस्पॉट माना जाता है वो, ठीक है। वहाँ बहुत अलग अलग तरीके के स्पीशीज़ पाए जाते हैं, चाहे चाहे आप पेड़ पौधों की बात करो या फिर एनिमल्स की बात करो, ठीक है। तो उस जगह को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाना बिल्कुल ख़तरे से खाली नहीं होगा। वैसे ही फॉरेस्ट कवर की बहुत ज़्यादा कमी है और क्लाइमेट चेंज का जो खामियाजा है वो हम लोग भुगतना शुरू कर ही चुके हैं, ठीक है ना। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए Western घाट को जितना हो सके प्रोटेक्शन हमको देना चाहिए। तो इस रिपोर्ट में यही था, अभी चर्चा में बहुत ज़्यादा बना हुआ है इसलिए हमने डिटेल में इसको डिस्कस किया है। अगर आपको कोई भी डाउट या कन्फ्यूजन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।